दिल्ली की अगली मुख्यमंत्री आतीसी मार लेना होंगी आज आमादमी पाटी की विधायक दल की बैठक में आतीसी मार लेना को शर्व शम्मती से विधायक दल का नेता चुना गया और इसके बाद एलान किया गया कि विधायक दल की बैठक में उन्हें नेता चुना गया है दिल्ली की अगली मुख्यमंत्री आतीसी मार लेना होंगी हम आपको बता दें कि विधायक दल के नेता चुने जाने के बाद आतीशी मार लेना ने अरविंद के जरिवाल को अपना गुरू बताया विधायक दल के नेता चुने जाने के बाद आतीशी मार लेना ने वीजेपी पर जम कर हमला बोला और कहा कि हम कभी उन्हें काम्याब न उख्यमंत्री होंगी इससे पहले श्रीला दिक्षित और शुस्मा स्वराज इस पद पर रह चुकी हैं सुनिए विधायक दल की नेता चुने जाने के बाद आतीशी मार लेना ने क्या कुछ कहा यह नेता मेरे गुरू अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिनोंने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया ये सिर्वाम आदनी पार्टी में हो सकता है अर्विन केजरीवाल जी के नित्रित्व में हो सकता है कि एक first time politician एक राज्य की मुख्यमंत्री बने मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ शायद किसी और पार्टी में होती तो चुनाव की टिकेट भी नहीं मिलती लेकिन अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया मुझे विधायक बनाया मुझे मंत्री बनाया और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी दिया मैं खुश हूँ कि अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया लेकिन जितना सुखाज मेरे मन में है आज इससे बहुत जादा दुख भी मेरे मन में है दुख इसलिए कि दिल्ली के लोक्प्रिय मुख्यमंतरी मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं मैं आज ये जरूर कहना चाहती हूँ आम आदमी पार्टी के सभी विधायकों की तरस से दिल्ली की दो करोड जनता की तरस से कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंतरी है और उस मुख्यमंतरी का नाम अर्विन केजरीवाल है भारतिय जनता पार्टी ने पिछले दो साल से अर्विन केजरीवाल जी को परिशान करने की उनके खिलाव शड़ियन्त रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी एक ऐसा आदमी जो अपनी आई आरेस कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था एक ऐसा आदमी जो एक नई पुलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था ऐसे आदमी पर ऐसे इमानदार आदमी पर भारतिय जनता पार्टी ने भरष्टाचार के आरोप लगा जूटे केस किये फरजी केस किये अपनी एजनसी एडी को सी बी आइकोन के पीछे छोड़ दिया उनको जूटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा आखिर कर सुप्रीम कोट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी Supreme Court ने केंदर सरकार के मुँपे तमाचा मारा उनकी एजनसी के मुँपे तमाचा मारा उन्हें कहा कि इनकी एजनसीज के इंदर सरकार की एजनसीज एक किंजरे में पैद कैद तोते की तरह हैं और अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी गलत थी अगर अर्विंद केजरीवाल जी की जगा कोई और मुख्यमंतरी होता कोई और नेता होता तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठने के बारे लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास सो छोड़िये शायद दुनिया की इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का फैसला काफी नहीं है मैं जनता की अदालत में चाहूंगा जब दिल्ली की जनता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं जब दिल्ली की जनता कहेगी कि तुम इमानदार हो तब मैं मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठ हूंगा मुझे नहीं लगता कि हमें लोकतंत्र के इतिहास में ऐसा कोई प्याग का उधारण मिलेगा जो आज अर्विन केजरीवाल जी ने देश के सामने रखा है दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी हैं अर्विन केजरीवाल जी के स्टीफा से कल शाम मुझे एक बुजर्ग महिला मिली जब उन्हें खबर मिली थी कि अर्विन केजरीवाल जी ने स्टीफा दे दिया है वो रोने लग गई उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की परा है उसको इतना परेशान किया है उसको इतना परेशान किया उस पर जूटे केस लगाए और उन भुज़र्द महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंत्री बनाना है तो आज सभी दिल्ली वाले ये प्रण ले रहे हैं सभी दिल्ली वाले इतने गुसा हैं भार्तिय जंता पार्टी के शड्यांत्र से नाराज हैं और अपने बेटे अपने भाई अर्विंद केजरी वाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं क्यों देखना चाहते हैं दिल्ली वाले अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से मुख्य मंतरी क्योंकि उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल ही ऐसे इमानदार मुख्य मंतरी हैं जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिली है उन्हें पता है कि अगर अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनको फ्री बिजनी मिलनी बंद हो जाए उन्हें पता है कि अर्विन केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ति अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनके बच्चों के सरकारी स्कूल बदहाल हो जाएंगे उनको पता है कि अर्विन केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो जो हस्पतालों में सरकारी हस्पतालों में अच्छा इलाज मिलता है, मुफ्ध दवाईयां मिलती है वो बंद हो जाएंगी अने पता है कि अगर अर्विन केजरीवाल जी मुख्यमंत्री नहीं रहे तो मुख्यमंत्री नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी बुज़र्गों की तीक यात्रा बंद हो जाएगी क्योंकि उन्होंने देखा है कि भारतिय जनता पार्टी की 22 राज्यों में सरकार है किसी एक राज्य में भी वो फ्री बिजली अच्छे स्कूल अच्छे हस्पताल महला क्लिनिक प्री बस यात्रा नहीं दे पाते हैं और एक इमानदार अर्विंद केजरीवाल है जो दिल्ली के लोगों को इतना कुछ देता है तो दिल्ली के लोग आमादमी पार्टी के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक चुनाव तक मुख्यमंत्री होने की नापे अब एक ही उद्देश से काम करेंगे कि हमें अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है जब तक मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को समभाल रही हूं मेरा एक ही मकसद रहेगा मुझे पता है कि भार्टीय जन्ता पार्टी अपने एलजी साहब के तुरू दिल्ली वालों के खिलाफ शडियंत रचेगी मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बजली रोखने की कोशिष करेंगे तो अगले कुछ महीने तक जब तक ये जम्मेदारी मेरे पास है मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी और अर्वन केज़रिवाल जी के मार्द दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओंगी मेरा अपने सभी कारेकरताओं से, सभी विधायक साथियों से दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोद है आप मैंसे कोई मुझे बढ़ाई मत दीचिएगा आप मैंसे कोई मुझे माला मत पैनाईएगा क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगता है सभी दिल्ली वालों के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज मैं आज इस्तीफा दिया है मैं एक बार फिर अर्विन के जरिवाल जी का धन्यवाद करती है जो उन्होंने मुझे भरोसा दिखाया और मैं दिल्ली के लोगों की तरफ से फिर से एक बार ये कहूंगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बार अर्विन के जरिवाल जी को अपना मुख्यमंत्री देखना चाहिए